खबर चाहे राजनिती की हो, सामाजीक हो, या हो घटना दुरघटना की बात चाहे प्रश्टाचार की हो, जनता से जुड़े मुद्धो की हो, या हो कानून प्यवस्था की अब बाते होंगी आपके सहर की नमुकौ बहु महेक और आप देख रहे हैं मननत समचार जन अधिकार पार्टी के राष्टी अधियक्ष पप्पो यादव जी के निर्देश पर किया गया 48 घंटे का भूखर्ताल, स्टेट हैट बहम्मद रहमतुल्ला सुपोल जिला में जन अधिकार पार्टी के परदेश अधियक्ष रागबेंदर सिन कुषवाहा की आवाहन पर सुपोल जिलाज्या पिकाई के द्वारा पास सूत्री मांगो को लेकर 48 घंटे का भूखर्ताल किया गया भूखर्ताल के अधियक्ष सुपोल जिलाज्या नंद कुमार चौधरी के द्वारा किया गया नेट परिक्षा में OBC चात्रो को रिजरेशन बहार करो की मांग की सरकारी संस्थानों जैसे LIC रेलवे जैसे संस्थानों के इन निजी करण के खलाफ एवं पार्टी अधियक राजेश रंजन और पप्पो यादो जी को अनियाएपूर गिरफतारी एवं रिहाई को मांग को लेकर भूखरताल आयोचन किया गया भूखरताल को संबोदित करते हुए त्रेवेड़े गंज के पूर विधाई का शिरिमती अमला सरदार ने कहा कि आज की जुलमी सरकार के द्वारा जो महंगाई लाई गई गैस की महंगाई गरीब परिवार की महिलाएं अच्छा खा जीपती मित्रों का कर रही है भूखरताल में शामिल हुए जिलाद्यक नन नंकुमार चौदरी दिलखुष ठाकुर मिन्नतुल्ना खान मुकेश यादव संजेज जा शीफ कुमार यादव परविर पार्ठक सुभाश यादव विवेक कुमार रेनु भारती आधी पार्टी डीजल करवा तेल गैस सिलिंडर यह तमाम जो भी महागाई बड़ी हुई है घर का बजट खाब हो गया है बच्चे रक्सिक्षा खतम हो गई है इस तमाम जो चीजे हैं इसको रूख लगाई जाए अभी जो जितना संस्था है स्रकारी सब को निजिकन करते जा रहा है लग अभी जो बात प्रवाबत छित्र है उसमें कोई मौपजा नहीं कोई संसाधा रुगद नहीं है उसे अभी नम्र किया जाए हमारे अभी जो जो जाम मीट का एक जाम का जो रियर गाया है उसमें देखिए ओविसी आरशन खतम कर दिया है हमारे पुरवजों ने ओविसी आर कार अपने मन से जो होता हो करता है तो समझ नहीं है कि तुम इसी आंता के द्वारा चुने हुए हो तुम पिछला पिछला हिंदू-मुसलमानी नाम पर बोड़ने के जित जाते हो लोगों को तुम ये एक हैजेक करके शुर दियो इस देश को बड़े-बड़े उपती को त तुम ने सामने लागे खड़ा कर दिया इसलिए अब हमारे राष्टे द्रेश पप्पु यादर जी है अब सब्सक्राइब है क्यों हुए जब केस है है नहीं केस करने वाला कारा खलूर में कुछ बात नहीं हुए थी हम भूल गे देश क्या केस है नहीं है ये नौनों और सब्सक्राइब करना के नाम पर ठावा में रखकर पूरे बिहार में सब्सक्राइब करने काम किया क्या गरीबों के मदद करने का काम अपराद है तो पपु जादर अपराद ही है सर यह वह खरताल का आप लोग कितनी दिन तक बढ़े रहेंगे लोगों को अपर्व हम लोग उस दिन तोर करके इद मनाएंगे एक समाज सवार्था सवार्था की वतावरों पैदा करेंगे लेगे हमारी मांग अगर पुड़ा नहीं होता है उसके बाद प्रेक करेंगे चनवत आद्रम पूरे बिहार में होता रहेगा नंग तुमाजरी जिलाद यह जनिकार पार्टिंग सुपोर्ट आज आप लोग भूख अर्टाल पे बैठे हुए हैं किस कारण को लेकर के आज आप लोग भूख अर्टाल पे बैठे हैं आकर क्या जो है सरकार से आप लोग कमांगे देखिए सरकार के जो रवईया चल गए है केंद्रा और एस्टेट दोनों सरकार के दुरूज में हम लोग 48 घंटा के भूख अर्टाल पर बैठे हुए हैं और हमारे पार्टी के राष्ट्य अध्यक्ष पपुजाद अभी अभान पर हम लोग दिला में बैठाग रखे हैं और 48 घंटा के भूख अर्टाल पर हम लोग रहेंगे इसलिए कि महगा इतना चरम सिमा पहुच गई है कि महलाओं की खासकर जीना मुश्किल हो गया है चुकि घर में पुरुष कितनों ही कमारे महला को घर चलाना पड़ता है महला अगर एक्टिव नहीं रहेगी उसका पुरुष कुछ भी कमा कर देगा घर में गिरी नीता चलाना पड़ता है इसलिए कि बाल बच्चे का परहाई इखाई हो और घर का जो गिरी नीता गैस का प्रोबलम है अभी गीजल प्रेट्रोल का जो महगाई उतना चरम सिमा है कि गोगी बहरी सरकार को कोई पसर नहीं पड़ रहा है कमी हम लोग में है जो अनिनों को जिता करके आज पुर्शी दिये है और इसी का पई नाम है जो हम लोग भोग रहे है हमारी महिला भेने भोग रही है हमारे सरकाराष्टी अध्यक्जी जो अच्छे काम का उजागर करने के लिए कि मैं उस आदमी का नाम नहीं लेना चाहती हूं कि जिसकी लाठी उसकी भेश तो आज इसका उजागर किया उस एवेज में आज हमारे अध्यक्जी को सप्तर दीन हो गया होगा लमसब जो उसको बंद करके रखा हुआ है हम सरकार से मांग करेंगे कि हमारे राष्ट अध्यक्ज को रहा करें चूकि पिसरा लहर आने वाला है अभी यूपी पहुँच चुका है और बिहार में भी पहुँचने का समभाबना है कि हम लोग के बीच आएँगे हमारे राष्ट अध्यकश हमारे जो गरीब जो मसिहा है उनको दूर करने के वो काम करेंगे, दावाई से लेकर भोजन तक और हर दुख की समस्या को निदान करने के लिए वही हम लोग का नेता है, जो पूरे सब का दुख सुख में हमें साथ काम काते हैं, इसी एवेज में हम लोग आजधारना पर बेठे हैं, क्योंकि स्पोल जीला में तिन-तिन मंत्री हैं, अभी बार सित्रित कोशी में सभी आदमी जुझ रहे हैं, ना नो मिली है, ना कोई भोजन मिला है, ना कोई थाने का फुट पैकेट मिला है, आज हमारे अध्यक्त भाइनंद कमा चोधरी ने जो कहा, वो सही है, और आज इस सरकार के बिरोध में हम हम लोग महागाई के बिरोध में हम लोग फुट खर्तान पाता है, मेरा नाम मेरा स्रीमती अमलादेवी, पुर्विधायक तिरवेनी गंज, राष्किय महासची भी जनदी करपादी है, और भेठरे आज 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 आप लोग फुट खर्तान पे बैठे हुए हैं, अगिर क् हम लोगों की जो लराई है, यह सिर्फ भूख हर्ताल ही नहीं है, आज हम लोग भूख हर्ताल पे बैठे हैं, लेकिन सरकार की जो तानासाही रवय्या है, जो निकम्मापन है, उस वज़ा से लाखों गरीब वन्चित परिवार हर दिन भूखे रह रहे हैं, हम लोग उसी के न्याय के लिए, आज भूख हर्ताल पे बैठ करके, सरकार से मांग करने को आये हैं, जिस तरीके से यह डवल इंजन की सरकार, जो नारा दे करके आये थी, सबका साथ, सबका विकास, आज वो सबका साथ तो ले ली है, लेकिन विकास सिर्फ अपने पुंजी पती मित्रों का, जो करने का अवियान चला रखा है, उसके खिलाप आज हम लोग धरना पे, भूख हर्ताल पे बैठे हैं, आज जिस तरीके से बेरोजगारी की मार है, जिस तरीके से कोरोना मिर्तकों और बाढ़ प्रभावित लोगों को सहीद मुआबजा आज तक नहीं द पती आ गया है सरकार के द्वारा, जिस तरह से देश की जो आधी आवादी है, आधी से भी अधिक आवादी जो ओविसी वर्ग का है, उनके बच्चों को आज नीट जैसे परिक्षा में विदर्वेशन को खत्म करके उनको डॉक्टर बनने से वंचित किया जा रहा है, आख पती बिक रहा है, और ऐसे ऐसे कई जो सरकारी संस्थान है, वो आज गिर्वी रखा गया है, आखिर क्यों पप्पु यादब जी जैसे लोग जब गरीबों का, जरूरत मंदों का, बेसहारों का सहारा बनते हैं, उसे मदद करते हैं, उसे जान बचाने का काम करते हैं, तो इन जबल इंजन की सरकार को पेट में दर्ध होती है, और उजबरदस्ती बिना केस का, उन्हें जेल में डाल दिया गया है, इन सारे सवालों को ले करके, आज हम लोग पपु यादब जी की रिहाई की मांग, और साथ ही साथ, जो क्यंदर सरकार की दोहरी नीती है, एक इस OVC मंत्री को सपतगरन दिलाते हैं, और दूसरे तरफ उसी OVC वर्ग के बच्चों को रिजर्वेशन खत्म करके, मेडिकल में जाने से, डॉक्टर बनने से, वंचित करने का फर्मान पास करते हैं, यह दोहरी चरित्र की राजनीती देश में नहीं चलेगी, हम लोगों जो का सीधा मानना है, जो जिसकी जितनी आबादी है, उस हिसाब से, जब अन्य वर्गों को उनका अधिकार मिला हुआ, उन्हें रिजर्वेशन मिला हुआ है, तो इतनी बड़ी आबादी के साथ नाइंसाथी क्यों, चा एक समाज के चंद लोगों को आगे बहा करके, विक झाल झाल